हेलो दोस्तों, स्वागत है सभी का। दोस्तों आज थोड़ा सा हम लोग बिहार का जो map है उसको समझते हैं। बिहार के map से डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं और इनडायरेक्ट भी क्वेश्चन आते हैं। अगर आप 67, 68, 69 के क्वेश्चंस को देखिएगा तो map के थ्रू क्वेश्चंस आए। अगर जिसका कमांड थोड़ा सा map पे रहेगा ना, उससे वो सब क्वेश्चन गलत नहीं होते, चाहे वो आपको पहाड़ों के क्वेश्चंस हो या फिर आपको यहाँ पर नदियों के। मैं यहाँ पर पहाड़ और नदियाँ नहीं बता रहा हूँ, map को कैसे रीड करें वो बताऊंगा, थोड़ा ट्रिक बताऊंगा डिस्ट्रिक्ट को याद करने का, ठीक है। तो आइए इसको हम लोग शुरू करते हैं वीडियो को। जैसे सभी लोग को पता है कि बिहार जो है, अगर हम लोग इसको क्षेत्र वाइज देखें तो 12 नंबर पे आता है साइज में, और इसमें टोटल 9 प्रमंडल हैं और टोटल 38 जिलों में बटा हुआ है। अगर भारत में हम लोग देखें तो ये अपना बिहार है, और जैसे ही इसको देख रहे हैं तो एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा यहाँ पर साफ साफ दिख रही होगी नेपाल की, ठीक। आप लोग को बिहार district कैसे याद करते हैं, कैसे नहीं याद करते, ये सभी चीज़ों को मैं बताऊंगा। होपफुली आप लोग को चीज़ें कैच हो जाएंगी। सबसे पहले अगर बिहार की बात करें तो यहाँ से पूरा यूपी से टच होता है, इधर से देखिएगा तो अपना झारखंड और यहाँ से वेस्ट बंगाल पूरा टच होता है कंप्लीट रूप से, और इधर आपको अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है वो आपको नेपाल का। बिहार एक लैंडलॉक है, क्योंकि कहीं से भी आपको समुद्र से नहीं टच होता है। अगर मैं अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात कर हटा दूं कि अगर उसको इंक्लूडिंग नहीं तब तो लैंडलॉक में नहीं आता है, लेकिन अगर हम लोग समुद्री स्तर पर केवल देखेंगे तो ये लैंडलॉक में भी आपको आता है। क्लियर, ध्यान रखें, क्योंकि इसका कोई भी स्थल आपको समुद्र समुद्र से घिरा नहीं है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय सीमा चूंकि यहाँ पर मिलती है तो इसलिए हम लोग लैंडलॉक में, भारत के लैंडलॉक में इसको नहीं गिनकर हम लोग हरियाणा, मध्य प्रदेश, तेलंगाना वगैरह ये सबको देखते हैं। क्लियर, खैर आते हैं कैसे याद करेंगे ये कोशिश रहेगी। क्षेत्रफल के अकॉर्डिंगली बारहवां सबसे है, नौ प्रमंडल में इसको बांटा गया है। सबसे छोटा जो क्षेत्र है वो शिवहर है, यहाँ पर देख सकते हैं एक छोटा सा क्षेत्र है वो शिवहर है, और जो सबसे बड़ा आपको डिस्ट्रिक्ट है वो आपको पश्चिमी चंपारण है, ठीक। ये दिख, दिखने में भी लग रहा होगा। कैपिटल अपना पटना है, कैपिटल अपना पटना है। तो यहां से क्वेश्चन कैसे आता है, जैसे एक बार क्वेश्चन आया था प्रमंडल से क्वेश्चन आया था, कैसे आया था मैं आपको यहां पर समझाता हूं, फिर आप लोग को कोशिश करता हूं इसको याद कराने का, ठीक। पहले मैं आपको थोड़ा सा इसको बताता हूं कि कैसे प्रमंडल से क्वेश्चन आते हैं। बिहार के जो प्रमंडल है नौ है, सारण है, तिरहुत है, दरभंगा है, कोसी है, पूर्णिया है, भागलपुर है, मुंगेर है, मगध है और पटना है। अगर मैं सारण की बात करूं कंप्लीट रूप से तो यहां पर इस क्षेत्र में अगर देखिएगा तो ये कंप्लीट सारण का क्षेत्र हो गया। देख लो यहाँ पर कई सारे डिस्ट्रिक्ट हैं, कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट आएंगे ये हम लोग देखेंगे। तिरहुत डिवीजन में देखो ये पूरा का क्षेत्र आ गया, इसको कैसे देखना है, map से देखना है। दरभंगा डिस्ट्रिक्ट ये कंप्लीट रूप से आपको यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ से कोसी डिवीजन, यहाँ से पूर्णिया डिवीजन, भागलपुर, मुंगेर, पटना डिवीजन में देखिए मगध में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन आपसे क्या पूछा था, जस्ट मैं क्वेश्चन यहां पर डील करता हूं। क्वेश्चन आपसे पूछा था कि गंगा नदी का संबंध किस प्रमंडल से नहीं है, ऐसे कर क्वेश्चन था और उसमें मगध भी ऑप्शन था, तो मगध का कोई संबंध आपको गंगा से नहीं है। ऐसी क्वेश्चन पूछा था ना, 68 का क्वेश्चन था शायद। तो ऐसे आपको याद करना हो कैसे। अब आइए थोड़ा सा map को हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि map को याद कर कैसे करते हैं। उसके बाद इस चीज को हम लोग यहां पर आपको देखेंगे कौन कौन से टच होते हैं। देखिए अपना एक ट्रिक है, मैंने अपना एक ट्रिक निकाला था, आप लोग भी अपना एक ट्रिक निकाल सकते हैं। ट्रिक की बात है कि कैसे कैसे आप लोग याद कर सकते हैं डिस्ट्रिक्ट। देखो ये मेरा एक अपना ट्रिक है, जैसे चंपारण तो आप लोग जानते ही होंगे, है ना, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण। यहां से आप लोग एक ट्रिक देख सकते हैं कि सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज। तो सीता, सीता ने, इसको ट्रिक कर सकते हैं, सीता ने मधुबनी में सड़क बनवाया, सड़क, र से अ कर दो, ठीक है, क बनवाया, क्या बनवाया, सड़क बनवाया। तो यहां पे एक ट्रिक लिख सकते हैं, सीता ने मधुबनी में सड़क बनवाया, सड़क, र को अ से कर देना, सड़क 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 सड़क, ठीक है, ऐसे कर दीजिएगा। तो एक ट्रिक ये कर सकते हैं। अब हम लोग को पता है सीता जी भगवान हमारी देवी है, ठीक है, शिव जी हमारे आपको क्या है, भगवान है, विष्णु जी भगवान है। तो सीता जी, और इसी में आपको यहाँ पर शिवहर भी है। तो यदि आपसे कोई शिवहर पूछता है तो सीतामढ़ी से ही संलग्न और पूर्वी चंपारण से है, थोड़ा सा इसका पार्ट मुजफ्फरपुर में भी पड़ता है, ठीक, यहाँ पर शिवहर। तो ये पूरा रो आपको याद हो जाना चाहिए। अगर इसको आप लोग तीन चार बार अच्छे से करोगे ना तो एकदम याद हो जाएगा। पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण जानते ही हैं। सीता ने मधुबनी में सड़क बनवाया, सड़क, क्लियर। पहला आपको इस छोर का आप लोग देख लीजिएगा, उसके बाद फिर हम लोग आपको आएंगे, ठीक है। अब इधर से आइए देखते हैं कि यहां से क्या ट्रिक हो सकता है, ठीक है। ये मेरा अपना है, आप लोग चाहें तो अपना बना सकते हैं। चंपा ने गोपाल के साथ शीश झुकाकर भोजपुरी बका। <laughs> बका मतलब होता है बकना, बोलना, ठीक है, हम लोग अपने भाषा में कहते हैं ना बिहार में बका। तो आप लोग चाहें तो यहां पर ऐसे कर सकते हैं, क्या, चंपा ने, चंपा ने, एक सेकंड, चंपा ने गोपाल के साथ शीश झुकाकर, शीश ध्यान रखिएगा सिवान पहले आएगा, शीश झुकाकर भोजपुरी बका, भोजपुरी बका, बका मतलब होता है बकना, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब यहां से आप लोग यहां पर ध्यान रख सकते हैं, चंपा मतलब पश्चिमी चंपारण, गोपाल मतलब गोपालगंज, ध्यान रखिएगा पूर्वी चंपारण नहीं आता है यहाँ पर, पश्चिमी बॉर्डर नहीं बनाता है, पूर्वी चंपारण इधर है। उसके बाद सीस से पहले सिवान आएगा, उसके बाद सारण आएगा, भोजपुरी भोजपुर आएगा, ब से बक्सर और आपको क से कैमूर। तो चंपा ने गोपाल के साथ शीश झुकाकर भोजपुरी बका। ये मैं ये नहीं कर रहा हूं कि तुरंत याद हो जाएगा, याद करने के लिए थोड़ा सा समय चाहिए होता है। आप लोग चाहे तो थोड़ा सा समय ले लीजिए, आठ दस बार इस चीज को रखिएगा ना तो ध्यान रखिएगा कभी भी गलत नहीं होगा। ये नेपाल के साथ कौन सा टच करता है कभी गलत नहीं होगा, यूपी के साथ कौन सा टच करता है कभी गलत नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। तो ये ऐसी चीजें कभी भी गलत नहीं होती है। अब यहां कैसे या, याद करेंगे, तो कप हार कर, कप हार कर भागा, भागा से भाका, ठीक है, ऐसे कर दीजिए भाका, भागा भाका। कप किशनगंज, पूर्णिया, हार से कटिहार, भागा, कप हार कर भागा, क्या तो कप हार कर भागा, जैसे आपको याद है। भागा से भागलपुर, भागा से भाग कहां कर दीजिएगा तो आपको आ जाएगा बांका, ठीक है। कप हार कर भागा, कप हार कर भाका, जैसे आपकी इच्छा आप लोग यहां पर कर सकते हैं। क्लियर। इसके अलावा एक और ट्रिक है, ये सब मेरा अपना बनाया हुआ ट्रिक है, बाकी आप लोग देख लीजिएगा कि कैसे करना है, ठीक है। कार से, कार से औरंगाबाद गया जाकर नाज किया, नहीं आता गर्व किया भैया कार चलाकर गए, कार कैमूर, रौ से रोहतास, कहां गए, औरंगाबाद गया जाकर नाज करते हैं, नाज और नवा, नवादा और जमुई। तो कार से औरंगाबाद गया जाकर नाज किया। तो अगर आपको ऐसे ट्रिक याद है तो आपको कभी भी ये बाउंड्री वाले प्रश्न गलत नहीं होंगे, लिखित है, कभी भी गलत नहीं होंगे, ये मैं आपको फॉर श्योर कह रहा हूं। तो आपको ये ट्रिक फिर से बता देता हूं। चम-, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण तो याद रखता है, सीता ने मधुबनी में सड़क बनवाया, सड़क सुपौल अररिया किशनगंज। अब इस तरफ आते हैं, ईस्ट तरफ आते हैं, कप हार कर, क से किशनगंज, प से पूर्णिया, हार कर कटिहार, भागा, भागा ऐसे कर दीजिएगा भागलपुर, बांका। इसके बाद हम लोग अगर इसके साउथ में देखेंगे तो कार चलाकर औरंगाबाद गया जाकर नाज किया, कार चलाकर औरंगाबाद गया जाकर नाच किया। इसको दस बार पढ़िएगा ना तो याद हो जाएगा। और एक और है चंपा और गोपाल, चंपा और गोपाल, चंपा और गोपाल के साथ, चंपा गोपाल के साथ शीस, सिवान पहले सारण बाद में है, शीस झुकाकर भोजपुरी बका।
शीश झुका, भोजपुरी नहीं बोलने आता था, भोजपुरी बका शीश झुका कर। तो ऐसे चीजें आप लोग चाहें तो याद कर सकते हैं, इस map को इंटरेस्टिंग है, है कि नहीं। अब आइए हम लोग आते हैं कि आपको यहां से कैसे चीजों को याद करना है। देखो सबसे पहले आप लोग अक्षांश जानते होंगे, ये आपको, ये आपको क्या है हमारी पृथ्वी, ये हम लोग क्या बोलते हैं जीरो डिग्री अक्षांश है ना, इसको तीस डिग्री अक्षांश, इसको ऐसे करते करते कई अक्षांश है ना नब्बे, जैसे जी, जीरो डिग्री एक दो तीन चार करते करते। तो बिहार का जो अक्षांश है, बिहार कहां पर पड़ता है भाई, तो इंडिया के इस क्षेत्र में बिहार का पड़ता है। तो बिहार का जो अक्षांश है वो आपको 24 से लेकर 27, 24 डिग्री 20 मिनट 10 सेकंड से लेकर 27 डिग्री 31 मिनट 15 सेकंड तक आपको यहां पर। देशांतर, हमको देशांतर पता है कि आपको क्या है, तो ऊपर से नीचे, तो देशांतर का है, तो ये आपको देशांतर है तिरासी डिग्री 19 मिनट से 88 डिग्री 17 मिनट। क्लियर। पूर्व से पश्चिम बिहार कितना है, पूर्व से पश्चिम चार सौ तिरासी, उत्तर से आपको दक्षिण का विस्तार 400 आपको 45। यदि आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि बताइए, आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि बताइए कि बिहार का जो विस्तार है वह पूर्व से पश्चिम ज्यादा है या उत्तर से दक्षिण ज्यादा है, तो पूर्व से पश्चिम आपको ज्यादा है। क्लियर, ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेपाल के साथ कौन कौन सी सीमा, तो देखिए यही पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीता ने मधुबनी में सड़क बनवाया सौ का, ठीक है। उत्तर प्रदेश से कौन कौन सी सीमा आपको साझा कर रही है, तो ध्यान रखिएगा चंपा और गोपाल ने शीश झुकाकर भोजपुरी आपको बका, लास्ट में आपको रोहतास भी है। झारखंड, रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई, बांका, भागलपुर और कटिहार, चूंकि आपको इस क्षेत्र से भी थोड़ा सा आपको होता है। और पश्चिम बंगाल में किशनगंज, पूर्णिया और कटिहार। जैसे आप लोग अगर map पे देखिएगा तो ये तीन जो क्षेत्र हैं ये आपको सिर्फ और सिर्फ जो है पश्चिम बंगाल से, बाकी झारखंड से यहां से लेकर यहां तक आपको टच करता है सीमा। ये मैं आपको आगे map पे है, मैं आपको यहां पर क्लियर कर देता हूं, ये देख रहे होंगे आप लोग, ठीक। ये map हो सकता है क्लियर नहीं हो, तो ये आप लोग map देखिएगा ना, तो आपको यहां पर दिख रहा होगा कि ये जो कंप्लीट बाउंड्री है यहां से नेपाल टच होता है, यहां से लेकर ये पूरा यानी रोहतास भी जो है, यानी टोटल आठ जो डिस्ट्रिक्ट हैं वो टच करते हैं यूपी से, नेपाल से टोटल सात डिस्ट्रिक्ट टच करते हैं, झारखंड से देखो यहां से लेकर ये पूरा झारखंड यहां पर आपको टच करता है, ध्यान रखिएगा इस चीज से। झारखंड से टोटल आठ डिस्ट्रिक्ट करते हैं, भभुआ यानी कैमूर नहीं लगता, इस चीज को ध्यान रखिएगा। और पश्चिम बंगाल से यहां से तीन डिस्ट्रिक्ट टच आपको करते हैं, कौन कौन, ये ये ये, बाकी ये झारखंड के। यहां से दो तीन क्वेश्चन और पूछता है क्या कि कौन सा आपको डिस्ट्रिक्ट है जो नेपाल और पश्चिम बंगाल दोनों से टच करता है, तो किशनगंज। सबसे पूर्वोत्तर जिला कौन सा है, किशनगंज।
नेपाल और नेपाल और पश्चिम बंगाल दो से टच करने वाला सिर्फ और सिर्फ किशनगंज। सबसे पूर्वोत्तर ईस्ट मोस्ट, सबसे ज्यादा आपको कौन सा ईस्टर्न मोस्ट, तो किशनगंज, ध्यान रखिएगा। सबसे आपको उत्तरवर्ती जिला पश्चिमी चंपारण, सबसे ऊपर टॉप पे, ध्यान रखिएगा। सबसे पश्चिमवर्ती जिला कैमूर। ऐसे चीजों को ध्यान रखिएगा, आपको यहां से प्रश्न लगातार पूछता है। पटना से कितने डिस्ट्रिक्ट टच किए। अब मैं आपको बताता हूं कि डिस्ट्रिक्ट को याद करने का क्या तरीका होता है। देखो, डिस्ट्रिक्ट को याद करने का एक तरीका यह होता है कि जैसे एक आप अपना डिस्ट्रिक्ट कर लीजिए, कि मान लीजिए कि आपका अपना पटना है, तो पटना डिस्ट्रिक्ट को उठाइए और पटना डिस्ट्रिक्ट को उठाकर वहां से सटे सभी डिस्ट्रिक्ट को देखिए कौन कौन सा। ये मेहनत का चीज है, लेकिन आपको ये जब एक बार याद हो जाएगा ना, एक बार यदि आपको map के थ्रू इसको देखने की आदत पड़ जाएगी ना, तो आप कभी नहीं भूलिएगा, आजीवन नहीं भूलिएगा। ये लिखित, ये कंफर्म है, कभी नहीं भूलिएगा। तो उसके बाद मान लीजिए कोई आपका अपना दोस्त बहुत क्लोज है या एकदम प्रिय वाला क्लोज है, है ना, समझ रहे होंगे लड़के लड़कियां, मान लीजिए वो रह रहा है या रह रही है अररिया में, उससे देखो कि भाई कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट टच होते हैं, या देखिए कि अगर मैं पटना से अररिया जाऊंगा तो किस किस डिस्ट्रिक्ट से होकर मुझे जाना पड़ेगा। ऐसे कुछ Tricks वगैरह अपनाते हैं डिस्ट्रिक्ट को याद करके, डिस्ट्रिक्ट को टच की कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट कहां कहां टच करते हैं, याद करना इतना आसान नहीं है। तो कुछ इस तरीके के ट्रिक को अपनाते हैं हम लोग जिससे हमें डिस्ट्रिक्ट वगैरह याद हो जाए। क्योंकि ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि प्रश्न पूछता है कि किस डिस्ट्रिक्ट से कौन सा टच करता है, अगर नहीं पूछता तो हमको याद यहां पर करने की जरूरत ही नहीं पड़ती। तो ध्यान रखिएगा कि अगर आपको यहां पर अगर डिस्ट्रिक्ट याद हो गया, यहां पर आपको प्रमंडल याद हो गया, तो जब आप लोग नदी पढ़िएगा ना, जब आप लोग नदी वगैरह पढ़िएगा, जैसे यहां पर देखो, जैसे एज फॉर एग्जाम्पल हम लोग पटना डिस्ट्रिक्ट को यहां पर देख रहे हैं, तो यहां पर देखिए पटना डिस्ट्रिक्ट में कौन है, तो कैमूर है, रोहतास है, बक्सर है, भोजपुर है, पटना है, यहां पर देखिएगा नालंदा, ये अब क्या है यहां पर पटना डिवीजन में सब है। किसमें है, पटना डिवीजन में। अगर मैं भागल भागलपुर डिवीजन की बात करूं तो बांका एंड भागलपुर है ओनली। तो आपको ये दो map, इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं आप लोग, इस दोनों map को मिलाइए, इससे एक ये याद होगा कि किस डिवीजन में कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट है। आप लोग डिवीजन वाइज भी डिस्ट्रिक्ट को याद कर सकते हैं, डिवीजन वाइज भी डिस्ट्रिक्ट को आप लोग क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं किस डिवीजन में कौन कौन सा आपको है। यहां पर चीजों को पकड़ लीजिए, तिरहुत में कौन सा है, सबसे ज्यादा किसमें है, ऐसे भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं लगातार। और वो क्वेश्चन का आंसर आप लोग कब दे सकते हैं, उस क्वेश्चन का आंसर उसी समय दे सकते हैं जब आपको कमांड होगा district wise. आप district wise चीजों को कमांड पे रखेंगे, आपको वो आपके हाथ में होगा, तभी चीजें आपके साथ आपको क्या होगा, सुटेबल होगा। तो ऐसे चीजों को आप लोग क्या कर सकते हैं, इस प्रकार से याद कर सकते हैं।
ठीक, जैसे आपको यहाँ पर नौ डिवीजन है और यहाँ पर यहाँ पर district wise है, इसको खींचिए फोटो, और अगर आप मान लीजिए मगध डिस्ट्रिक्ट के हो, मगध सॉरी डिवीजन के हो, तो यहाँ पर district wise देख लो, औरंगाबाद, गया, नवादा, जहानाबाद, आपको अरवल, यहाँ से नदी पटना गंगा गुजरती है नहीं, गंगा यहाँ से गुजरती है। और यही क्वेश्चन पूछ दिया कि किस परमंडल का संबंध नहीं है गंगा नदी से। हो सकता है इस बार सोन पूछ दे, पूछ देगा कौन सा परमंडल का संबंध नहीं है, तो वो कब याद होगा? ये रटने से कभी याद नहीं होगा, ये याद होगा जब आप इस प्रकार से दोनों को मिलाकर पढ़ने की एक आदत डालिएगा कि कोसी डिवीजन में कौन कौन सा है भाई, तो मधेपुरा, सहरसा, सुपौल। ऐसे जब चीजों को याद करना शुरू कीजिएगा ना तो आप लोग पकड़ लीजिएगा। कैसे याद करते हैं ये मैंने बता दिया कि आप अपने डिस्ट्रिक्ट को पहले पकड़िए, डिवीजन की तरह आप लोग याद कर सकते हैं, किसी प्रिय के चीजों को लेकर भी याद कर सकते हैं, ये आपको लोग जैसे इच्छा हो आप लोग याद कर सकते हैं। अब देखो, अब ये डिस्ट्रिक्ट पकड़िए, ये नदी पकड़िए। अब अगर आपको डिस्ट्रिक्ट पे कमांड है, अगर ओवरऑल डिस्ट्रिक्ट पे, प्रमंडल डिवीजन पे कमांड है, तो आप लोग नदियों के क्वेश्चंस को बहुत ही इजी वे में टैकल कर सकते हो। जैसे यही मान लीजिए एज फॉर एग्जांपल पूछ दिया आपको कोसी का संबंध किस परमंडल से टच नहीं करता है। अब डिवीजन की यहां पर बात कर दिया, ठीक, तो अब डिवीजन को लेकर यहां डिस्ट्रिक्ट भी मार देगा कि कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट से होकर गुजरती है। तो अगर आपको यहां पर ये चीजें याद रहेंगी तो आप कभी गलत नहीं कीजिएगा। महानंदा को उसी प्रकार से पूछ सकता है कि भाई किस डिवीजन से है तो किस डिस्ट्रिक्ट से भी है, यहां से किशनगंज पूर्णिया से आपको यहां पर क्या कटिहार से। तो ऐसे प्रश्न पूछ सकता है कि किसका संबंध किस डिवीजन से नहीं है, किस डिवीजन से है। अब जैसे मान लो कि ये तिरछा होकर यहां से गुजर रही है, ठीक है, जैसे आपको गंडकी ही देख लो यहां से, ठीक, तो यहां पर ये दो डिवीजन से संबंधित आपको यहाँ गंडकी नदी आ जाती, पानी, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है। नदी को उस समय अच्छे से पकड़ पाएंगे जब आपका कमांड map पे हो। मैपिंग पढ़ने की जब आप लोग आदत डेवलप कर दोगे, मैपिंग को कैसे करते हैं कैसे नहीं करते हैं, तो आप लोग यहां पर क्या कर सकते हैं, एक बेस्ट तरीके से बिहार के ज्योग्राफी कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि बिहार के ज्योग्राफी में नदी वगैरह कराऊं, हालांकि पेड क्लास में तो हो ही रहा है, कोशिश करूंगा कि यूट्यूब पे भी आपको ये सब सेशन में लाकर अलग अलग से, ये तो जस्ट आज का सेशन मैं ये लाया था कि बिहार के map को पढ़ते कैसे, डिवीजन वाइज, district wise कैसे ये याद कर, मैंने अब इसका ट्रिक भी बता दिया, आपका अपना भी ट्रिक हो सकता है, लेकिन आप डिस्ट्रिक्ट को पहले पकड़िए, डिवीजन को पकड़िए। डिवीजन में देखिए कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट है, आपका अपना कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, आपके आसपास जो डिस्ट्रिक्ट है कौन कौन सी बॉर्डर उस पर टच होती है। अगर ये सब पढ़ने की आपको आदत आ गई तो समझिएगा कि आपको बहुत ही अच्छे तरीके से कमांड हो जाएगा map पे। तो बिहार के map को कैसे पढ़ते हैं ये आप लोगों ने आज देख लिया। अब आप लोग इसको प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा, बिहार का एक map ले लीजिए, रूम में लगा लीजिए और इसको प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा, ठीक है। फिर हम लोग इसके किसी डिटेल्स वीडियो मिलते हैं किसी पर्टिकुलर एक टॉपिक के साथ, ठीक है। Thank you, धन्यवाद।